हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन के द्वारा दिया जाने वाला प्रैक्टिस पेपर जो है 2023 एंड 24 सब्जेक्ट साइंस क्लास एट्थ का सॉल्व करने वाले हैं। ये जो मैक्सिमम मार्क्स हैं इसके 60 मार्क्स होने वाले हैं और ढाई घंटे इसका समय है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सैंपल पेपर वन जो है, प्रैक्टिस पेपर वन हम कर चुके हैं। आज जो हम करने वाले हैं सैंपल पेपर सेकंड करने वाले हैं। तो अगर आपने वन नहीं देखा है या अभी तक नहीं किया है तो उसको ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसके अंदर। तो हम question paper स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सेक्शन ए दिया गया है जिसके अंदर ट्वेल्व मार्क्स हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन में देखो क्या कहा गया है, dysentery and the malaria are caused by. Dysentery and malaria किससे होता है? प्रोटोजोआ से होता है। तो फर्स्ट का आंसर यहाँ पे प्रोटोजोआ हो, तो फर्स्ट का आंसर आप यहाँ देख सकते हैं प्रोटोजोआ हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहा गया है, which of the following is a non renewable resource of energy. कौन सा यहाँ पर नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स है? तो देखो वाटर, सॉइल एंड सन ये क्या है, रिन्यूएबल है, जबकि कोल जो है बी आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा, जो कि क्या है नॉन रिन्यूएबल, जिसको हम क्या नहीं कर सकते, वापस से बना नहीं सकते या यूज जो एक टाइम के आने के बाद क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। नेक्स्ट देखो क्या कहा गया है, the process of conversion of the wood into coal is called. Wood को कोल में कन्वर्ट करने की जो प्रोसेस है उसे कार्बनाइजेशन कहते हैं। तो ए आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखो क्या कहा गया, question number four, the voice box is called larynx. जो वॉइस बॉक्स है उसे लेरिंग्स कहा जाता है। ट्रू, ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ देखिए क्या कहा गया है, Paheli setup an experiment using liquid A in the beaker as shown in given figure. She observe that bulb glow, then she replace the liquid A into another liquid B. The time this time the bulb did not glow. Boojho suggests replacing the bulb by LED. They observe that LED glow. Explain. देखो क्या कहा गया, हम यहाँ पे समझते हैं। बूजो ने क्या किया, यहाँ पे एक, एक सेल लिया, यहाँ पे एक बल्ब लिया और यहाँ पे लिक्विड ए लिया, और उसने देखा कि बल्ब क्या कर रहा है, ग्लो कर रहा है। अब उसने लिक्विड ए की जगह लिक्विड बी लिया, तो यहाँ पे बल्ब ग्लो नहीं कर रहा था। तो अब उसने कहा कि इस बल्ब की जगह क्या लिया जाए, एलईडी लिया जाए। यहाँ पे क्या लिया जाए, एलईडी लिया जाए। जब एलईडी लिया तो बल्ब क्या करने लग गया, ग्लो करने लग गया। तो ऐसा क्यों हुआ? तो देखो कुछ जो आप कंडक्टर आप और इंसुलेटर आपने सुने होंगे कि गुड कंडक्टर और बैड कंडक्टर, लेकिन कुछ क्या होते हैं, पुअर कंडक्टर होते हैं। पुअर कंडक्टर का मतलब है कि वो बहुत कम अपने क्या करते हैं, बहुत कम इलेक्ट्रिसिटी को या, या हम ये कहें कि जो करंट को फ्लो करते हैं। तो यहाँ पे जब इन्होंने बूझो ने जो हम ये कहें कि जो सोल्यूशन है बी लिया, लिक्विड बी लिया, तो वो क्या हो सकता है, पुअर हो सकता है, पुअर कंडक्टर हो सकता है, जिसकी वजह से बहुत कम क्या होगी विद्युत धारा या जो इलेक्ट्रिक करंट है वो वो क्या हुआ होगा, फ्लो हुआ होगा। जब बहुत कम विद्युत जो इलेक्ट्रिक करंट है वो फ्लो हुआ होगा तो बल्ब तो उसके अंदर से नहीं जगा, लेकिन एलईडी को बहुत कम विद्युत धारा की या करंट की जरूरत होती है, जिसकी वजह से वो जल गया होगा। तो आंसर देखते हैं। तो देखो आंसर थोड़ा सा लेंथी है, समझाने के लिए आप अपने शब्दों में इजी में कम से कम शब्दों में यूज कर सकते हैं। Liquid A is a good conductor of electricity It allow the maximum current to pass through it which is sufficient to glow the bulb. जो ए है वो क्या है, गुड कंडक्टर है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी क्या है, इजीली करंट पास हो रहा है और बल्ब ग्लो कर रहा है। But when it replace by the another liquid B, the bulb does not glow because the current throughout the liquid B could be weak. जो लिक्विड बी है वो क्या हो सकता है, could be weak हो सकता है, जिसकी वजह से जो बल्ब है वो नहीं जला। लेकिन क्या कहा जा रहा है यहाँ पे, the small current which be passing through B, B से क्या हो रहा है, थोड़ा सा करंट तो पास हो रहा है, जिसकी वजह से एलईडी जो लो, एकदम लो वोल्टेज पे जल जाती है वो क्या हो जाती है, जल जाती है। यहाँ तक समझ आ गया होगा आपको। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो क्या कहा गया, the solution of sugar distil water does not conduct electricity. देखो क्या कहा गया, सॉल्यूशन ऑफ शुगर, एक डिस्टिल वाटर में आपको पता है कि कोई भी केमिकल नहीं होते और हमें बल्ब ग्लो करने के लिए, करंट को पास करने के लिए कुछ केमिकल्स चाहिए होते हैं। तो जो डिस्टिल वाटर है उसके अंदर तो कोई केमिकल नहीं होता, और लेकिन जब उसके अंदर शुगर का सोल्यूशन मिलाया जाता है तब भी वो क्या नहीं करता, अपने में इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं करता, क्योंकि अभी भी उसके अंदर कोई केमिकल्स नहीं है, कोई आयंस नहीं है, और जब तक वाटर के अंदर कोई आयंस नहीं होंगे तब तक क्या होगा, उसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होगी। देखो क्या होगा इसके अंदर, the sugar is a covalent compound, आप सीधा लिख दीजिएगा the sugar is a compound, एक कंपाउंड है, it will not ionic in water to form ions. वो क्या है, वाटर में जब मिलाते हैं तो आयंस की फॉर्म में नहीं आता, which make the water conduct. When the salt is added to the distil water, जब सोल्ट को हम एक एग्जांपल के साथ समझाते हैं, जब सोल्ट को हम एडिट करते हैं तो वो क्या करते हैं, इस सॉल्यूशन में आयंस बन जाते हैं which can conduct the electricity. तो यहाँ पे आपको लिखना है कि शुगर के अंदर कोई आयंस नहीं होते, वो एक कंपाउंड होता है जिसकी वजह से क्या है, जब उसको वाटर में मिलाया जाता है तो कोई आयंस नहीं बनते हैं, जिससे की वजह से जो इलेक्ट्रिसिटी है, जो करंट है वो पास नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, name the cell that eye which are sensitive to bright and dim. आपको बताना है कि आई के अंदर से कौन सी सेल है, रोड हो जाएंगी और कौन हो जाएंगी जो क्या है ब्राइट और डिम लाइट के लिए क्या होती है, सेंसिटिव होती है। Image form by a pin hole camera is inverted, तो पिन होल कैमरा में कैसी इमेज बनती है, इन्वर्टेड बनती है, तो ये हो जाएगा ट्रू। फर्स्ट हम सिक्स का आंसर देखते हैं, तो आंसर देखो क्या होगा, rods are sensitive to dim light. Rod किसके लिए सेंसिटिव होती है, डिम लाइट के लिए, whereas cones are sensitive to bright light. Cone किसके लिए, ब्राइट लाइन के लिए, ब्राइट लाइट के लिए क्या होते हैं, सेंसिटिव होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहा गया, animal which give birth young ones are called viviparous. उन्हें क्या कहा जाता है, विविपेरस कहा जाता है। तीन चार क्वेश्चंस के साथ ही आंसर देख लेंगे हम। Weeds are control by chemical called weedicides, उनको क्या कहा जाता है, वीडिसाइड्स कहा जाता है, जो क्या करते हैं, वीड्स को कंट्रोल करते हैं। वीड्स क्या होते हैं, आ, ऐसे प्लांट, अनवांटेड प्लांट जो क्या है क्रॉप के साथ में ग्रो कर जाते हैं। Name any two crops, rabi crop, rabi crop के बारे में बता दो, रबी और खरीफ दोनों ही क्रॉप इंपॉर्टेंट है, आप जरूर याद करके जाइएगा। तो सेवन्थ एट्थ नाइन्थ क्वेश्चन हम साथ में ही देखते हैं।
तो देखो सेवन का आंसर हो जाएगा वीवी पैरस एनिमल्स, जो अपने जैसे यंग वंस देते हैं उन्हें वीवी पैरस कहते हैं। एट का आंसर हो जाएगा वीडीसाइड्स। वीडीसाइड्स क्या है? जो वीड्स को क्या करते हैं, कंट्रोल करा जाता है या जिनसे उनको रोका जा सकता है। नाइन्थ का आंसर हो जाएगा wheat, barley, mustard, green pea, इस तरह का कोई भी एक एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं जो रबी क्रॉप में आता है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहा गया है, when two force act on opposite direction, एक इस डायरेक्शन में फोर्स काम कर रहा है, एक इस डायरेक्शन में, then net force acting is the difference between the two force. तो नेट फोर्स इन दोनों के डिफरेंस के इक्वल होगा। मान लो यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे फोर है, तो नेट फोर्स कितना होगा, यहाँ पे वन होगा। नेट फोर्स कितना हो जाएगा, वन, तो इन दोनों के डिफरेंस के इक्वल होगा। ये हो जाएगी स्टेटमेंट ट्रू। उसके बाद नेक्स्ट देखो क्या लिखा गया, what is pressure and sound is a kind of energy. तो हम यहाँ पे ninth sorry eleventh and twelfth question देखते हैं। देखो इलेवंथ क्वेश्चन में आ जाएगा pressure is defined as the physical force exert on an object. ऐसा फिजिकल जो प्रेशर है हम किससे कहते हैं कि फिजिकल फोर्स, कोई भी फिजिकल फोर्स जो किसी भी ऑब्जेक्ट पर लग रहा है, एक्सर्ट हो रहा है, उसे हम क्या कहते हैं, प्रेशर कहते हैं। और sound is a kind of energy. Next देखते हैं, अब सेकंड क्वेश्चन आएगा। सेकंड क्वेश्चन में देखो यहाँ पे अब जो क्वेश्चन है टू टू मार्क्स के होने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, identify and name the type of asexual reproduction and the name of related organism following the picture. आपको पिक्चर देखनी है। देखो ए यहाँ पे क्या हुआ है, ए बी सी डी को पिक्चर देखिए और आपको क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है। तो ये क्या है, हाइड्रा है, और क्या हो रहा है इसके अंदर, ये बड बन रही है और बड से क्या होता है, बडिंग हो रही है। ये क्या है, एक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का टाइप है। तो देखते हैं आंसर। देखो क्या आंसर हो जाएगा इसके अंदर। एग्जाम्पल यहाँ पे क्या है, हाइड्रा हो गया, और यहाँ पे कौन सा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है, बडिंग आप लिख सकते हैं। ठीक है, बडिंग हो जाएगा। दोनों एक एक मार्क्स के आपको फुल नंबर यहाँ पर मिल जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे देखो क्या कहा गया, what is asexual reproduction, name two any animal as example in which it occur. देखो क्या कहा गया, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की डेफिनेशन देनी है और टू एग्जाम्पल्स बताने हैं। तो आइए देखते हैं। सो देखो क्या कहा जा रहा है यहाँ पे, asexual reproduction is mode of reproduction in which a new offspring is produce by a single parent. एक सिंगल पेरेंट से क्या होता है, न्यू ऑफस्प्रिंग जो है वो प्रोड्यूस होती है, उसे हम क्या कहते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं। एग्जाम्पल इसमें बैक्टीरिया, हाइड्रा, अमीबा, कोई भी एग्जाम्पल पैरामीशियम आप यहाँ पर लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या कहा गया है यहाँ पे, आंसर द फॉलोइंग. देखो क्या कहा गया, burning of a coal in an air produce which gas. Burning of coal in air produce which gas, carbon dioxide. कौन सी गैस प्रोड्यूस होती है, carbon dioxide. Which petroleum product is use to solvent for dry cleaning. Dry cleaning के लिए कौन सा सॉल्वेंट को यूज किया जाता है, तो आइए देखते हैं आंसर। तो देखो आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट का हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड गैस, सेकंड का हो जाएगा पर क्लोरोइथिलीन। क्या हो जाएगा, पर क्लोरोइथिलीन का यूज किसके लिए किया जाता है, ड्राई क्लीन के लिए किया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पर क्लोरोइथिलीन।
नेक्स्ट देखिए question number four, an object is vibrating hundred hertz, what is the time period. एक जो ऑब्जेक्ट है वो हंड्रेड हर्ट्ज के क्या कर रहा है, वाइब्रेट हो रहा है, तो आपको उसका टाइम पीरियड बताना है। तो देखिए क्या हो जाएगा, टाइम पीरियड का फॉर्मूला है वन बाय फ्रिक्वेंसी, तो वन बाय फ्रिक्वेंसी, फ्रिक्वेंसी कितनी है हंड्रेड, तो वन बाय हंड्रेड लिख देंगे, जब सॉल्व करेंगे तो पॉइंट जीरो वन सेकेंड इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं अब क्या कहा गया है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में, observe the following circuit carefully, in which circuit will bulb glow. Okay, हमें देखना है कहाँ पे बल्ब ग्लो करेगा। Write yes और no in the blank space provided along each of the circuit given. Okay, देखो यहाँ पे हमें सेल दिया गया है, बल्ब दिया गया है, यहाँ इरेजर दिया गया है, यहाँ पे स्टील की स्पून दी गई है। तो कहाँ पे बल्ब ग्लो करेगा? तो बल्ब ग्लो कहाँ करेगा? जहाँ पे स्टील की स्पून है, ठीक है। और जहाँ इरेजर है वहाँ पे बल्ब ग्लो नहीं करेगा क्योंकि गुड कंडक्टर नहीं बैड कंडक्टर होता है, और स्टील क्या हो जाएगा, गुड कंडक्टर हो जाएगा। तो ये हमारा फिफ्थ का आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन क्या कहा गया है। If you pass current throughout copper sulfate solution, copper gets deposit on the plane connect to the negative terminal of the battery. तो हम यहाँ लिखेंगे नेगेटिव टर्मिनल की तरफ क्या करेगा, बैटरी की तरफ जो है कॉपर के, देखो क्या क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि अगर किसी कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर करंट पास किया जाता है तो कॉपर क्या होता है, कॉपर का डिपोजिशन कहाँ पर होगा, कॉपर नेगेटिव टर्मिनल की तरफ क्या हो जाएगा, उसका डिपोजिशन हो जाएगा। The process of deposition a layer desiring metal on another material, एक मेटल से एक दूसरे मेटल पर क्या करना, डिजायरिंग मेटल पर प्लेटिंग करना, उसे हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहते हैं। तो आइए देखते हैं आंसर। देखो क्या कहा गया है, if a current pass through copper sulphate solution, copper get deposit on the plate connect to the negative terminal. यहाँ पे फिलिंग द ब्लैंक्स था negative terminal to the battery. और इस प्रोसेस को क्या कहते हैं हम, जिसमें एक, एक मेटल से दूसरे मेटल पर क्या किया जाता है, परत जमा की जाती है उसकी, तो उसे हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं क्या कहा गया है यहाँ पर, name the name of the instrument that measure atmospheric pressure. Atmospheric pressure को जो इंस्ट्रूमेंट मेजर करता है उसका नाम बताना है। Give two example of contact force, contact force के दो एग्जाम्पल। तो देखो जो आ, हम यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन में जो क्या करता है उसका आंसर हो जाएगा बैरोमीटर। क्या हो जाएगा, बैरोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट है contact force is a force that act between the point of contact between two object. Two object के बीच में जो फोर्स लगता है उसे हम कॉन्टैक्ट फोर्स कहते हैं। जैसे pushing a car hill, hill के ऊपर करना या किसी तरह का कोई धक्का देना आ जाएगा, kicking a ball, ball kick करना, ये भी क्या हो जाएगा, कॉन्टैक्ट फोर्स में आ जाएगा। अलमीरा को पुश करना या पुल करना, बकेट को पुल करना, है ना, बेड को पुल करना, किसी भी चीज़ को पुल करना या पुश करना क्या आ जाएगा, कॉन्टैक्ट फोर्स के अंदर आ जाएगा। कोई भी एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवन में देखते हैं क्या कहा गया है। Answer the following question, which are three important factor that grow the crop. Crop को ग्रो कराने के लिए तीन फैक्टर क्या है? सॉइल अच्छी हो, टेम्परेचर अच्छा हो, इसके अलावा हम कह सकते हैं कि एयर अच्छी हो, ये सारे जो है क्रॉप के लिए अच्छे हैं। उसके बाद व्हाट इज प्लगिंग, इसके बारे में हमें बताना है। तो आइए देखते हैं आंसर। देखो क्या है, all field crop need soil, water, air, light. Sunlight की बात हो रही है यहाँ पे, टू ग्रो, ग्रो करने के लिए उनको एयर, वाटर और सॉइल और लाइट अच्छी चाहिए, ठीक है। Second, ploughing is the process involving loosening and turning of soil in agriculture field. It is known as the tilling. Using done with the help of a wooden and iron plough. क्या कहा जा रहा है कि प्लगिंग एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें एयर को लूज किया जाता है, सॉइल को टर्न किया जाता है, मतलब उसको हिलाया जाता है सॉइल को, इस, इसे हम क्या कहते हैं, प्लगिंग कहते हैं। उसके बाद में इसे एज टिलिंग भी कहा जाता है। यूजिंग इसको कहाँ से, हल जो प्लग होता है उससे इसको क्या किया जाता है, यूज किया जाता है, वुडन का होता है या आयरन का। अब सेक्शन यहाँ पर जो है बी स्टार्ट हो गया जिसमें थ्री थ्री मार्क्स के क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं क्या कहा गया है। What do you mean by the weeding? Why is the process weeding necessary? Name the method apply for weeding. Weeding के लिए कौन कौन से प्रोसेस अपनाए जाते हैं, होता क्या है और इसकी ज़रूरत क्यों है। आइए देखते हैं आंसर। देखो क्या कहा जा रहा है, the process of removal of waste plant competing with the crop plant is called weeding. तो जो क्या है, जो ऐसी प्रोसेस जिसमें क्या है वेस्ट जो प्लांट के साथ साथ में जो मेन क्रॉप है उसके साथ में जो वेस्ट प्लांट लग जाते हैं उसको रिमूवल करने की जो प्रोसेस है उससे हम वीडिंग कहते हैं। वीडिंग कम, अब, अब वीड्स को रिमूव करना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि जो वीड्स होती है, weeds compete with the crop to obtaining water, sunlight and nutrient. अब ये क्या करिए, मेन क्रॉप के साथ साथ में लग रही है तो जो सोइल से न्यूट्रिएंट मिलना है उसके लिए लाइट मिलनी है, या ये हम कहें कि जो न्यूट्रिएंट मिलने हैं, वाटर मिलने हैं, उसके लिए कम्पीट करेगी, जिससे कि क्या होगा, दोनों प्लांट जो मेन क्रॉप है उसको नुकसान हो सकता है ना। इसीलिए क्या है, जो वीड है उसको क्या करना चाहिए, उसको हटा देना चाहिए या उसको जो रिमूव करना ज़रूरी है। अब किस तरह से कंट्रोल कर सकते हैं, controlling of method of weeds. Weeds can be tilled along with the soil in kill them. वो क्या करा जाता है, या तो उनको सोइल के साथ में ही किल कर दिया जाए, उसको हटा दिया जाए। Tilling uproot the weeds and any they are mixed with the soil. और उनको क्या किया जाता है, या तो हटाकर फेंक दिया जाए या उन, उन्हें उखाड़ दिया जाए। इसके अलावा हम वेस्टिसाइड्स का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि अभी हमने आगे भी पढ़ा था। तो इस तरह से आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, what is irrigation? Name the two main method of irrigation and define them briefly. आपको क्या करना है, मेथड्स uh, बताने हैं, कौन से इरिगेशन के मेथड है और उनको क्या करना है, डिफाइन करना है। देखो क्या है, the process of watering the crop is called irrigation. जो क्रॉप में क्या किया जाता है, वाटरिंग की जाती है, पौधों को पानी दिया जाता है, फसल को पानी दिया जाता है, उसे हम इरिगेशन कहते हैं। उसके बाद two method irrigation, sprinkle method. This method be use to even uneven land where less water is available. देखो अन जो स्प्रिंकल मेथड है इसमें क्या आता है, जैसे कि हमारा शावर होता है उस तरह से ट्यूब्स लगा दी जाती है और उस तरह से पूरे प्लांट्स को पानी दिया जाता है, जिससे कि क्या होता है कम पानी में ज़्यादा लैंड पर पानी कवर कर देता है। दूसरा है drip irrigation. This system is use to save water as the allow the water flow drop by drop. पानी क्या है पाइप के थ्रू क्या होता है, ड्रॉप बाय ड्रॉप क्या करता है, गिरता है और रूट तक पहुंचता है। ये दोनों ही मेथड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन जिसमें क्या है, मैचिंग करना है। तो आइए करते हैं इसको सोल्व। हम देखो क्या कहा गया है, सबसे पहले हम इसे सोल्व करते हैं। देखो क्या कहा गया, कोल। कोल क्या है, एक फॉसिल फ्यूल, तो हम यहाँ पे मार्क कर देते हैं कोल क्या है, एक फॉसिल फ्यूल। उसके बाद कैरोगिन, कैरोगिन क्या है, वैक्सी मटेरियल, तो यहाँ पे वैक्सी मटेरियल ए करेक्ट हो जाएगा। गुड फ्यूल, गुड फ्यूल क्या होंगे, जो क्या है प्रोड्यूस मोर एनर्जी, जो ज़्यादा एनर्जी को प्रोड्यूस करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, गुड फ्यूल्स कहते हैं। ऑयल रिफाइनरी, तो ऑयल रिफाइनरी क्या है, बरौनी क्या है, एक ऑयल रिफाइनरी है, ठीक है, तो सी आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में कैरोसिन, कैरोसिन क्या है, लैंप में जो यूज़ किया जाता है, फ्यूल एज ए लैंप, तो कैरोसिन यहाँ पे क्या हो जाएगा, फ्यूल एज ए लैंप हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है पैराफिन वैक्स, पैराफिन वैक्स का यूज़ कहाँ किया जाता है, वैसलीन बनाने के लिए, तो ई आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मैंने मार्क कर दिया है, आप ए बी सी डी अपने आप से करेक्ट करके लगा लीजिएगा। तो ये इसकी मैचिंग है, मैचिंग पिछले पेपर में भी दिया गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस तरह की मैचिंग ज़रूर आएगी और अच्छे खासे मार्क्स मिल जाते हैं इस मैचिंग में, तो आप ज़रूर करके जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, आंसर द फॉलोइंग. व्हेन, देखो क्या कहा गया है, when we hear a sound does any part of our body vibrate, name the part. जब हम कोई आवाज़ सुनते हैं, यहाँ पे बोलने की बात नहीं गई कि बोलने पे तो हम लैरिंग्स लिख देते हैं, लेकिन क्या है जब कोई हम आवाज़ सुनते हैं तो क्या हमारा कोई बॉडी पार्ट है जो वाइब्रेट होता है, तो ईयर ड्रम जो कान का पर्दा है वो क्या होता है, वाइब्रेट होता है। नेक्स्ट देखो, list two source of noise pollution in your locality. आपके आसपास में किसी भी तरह का पोल्यूशन होता है, लाउड स्पीकर का, टेलीविज़न का, इसके अलावा हम लिख सकते हैं पटाखों का, क्रैकर्स का, है ना, तो आप वहाँ पर ये कोई भी कोई भी दो चीज़ें आप बता सकते हैं। Next question, we have to learn that vibration is necessary for producing sound. हम जानते हैं कि वाइब्रेशन क्या है, नेसेसरी है किसके लिए, साउंड के लिए। Explain the sound produced by every vibration body can not be heard by us. कि हर एक साउंड को हम क्यों नहीं सुन पाते, क्योंकि वाइब्रेशन तो बहुत जगह होती है लेकिन बहुत सारी वाइब्रेशन को हम नहीं सुन पाते, इसके बारे में बताना है। तो इन तीनों क्वेश्चन को इसके और में क्वेश्चन दिया गया है, write any three method to control noise pollution. Noise pollution को किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है उसके बारे में बताना है। तो आइए इन सभी क्वेश्चन को हम साथ में ही करते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, when the sound waves reach our ears the ear drums, ear drums क्या करते हैं, वाइब्रेट करते हैं। अब सेकंड क्वेश्चन था कि television transistors running in high volume, जब तेज वॉल्यूम में चलते हैं, लाउड स्पीकर हो गए, हॉर्न, बसेस, कार का जो ट्रक है वो क्या कर सकता है, हमको इरिटेट कर सकता है, होम अप्लायंस जैसे मिक्सचर, डेजर्ट, कूलर, ये सब क्या कर सकते हैं, हमको परेशान कर सकते हैं, ब्रस्टिंग ऑफ क्रैकर्स, ये सारे क्या है जिसकी वजह से क्या हो सकता है, नॉइज पोल्यूशन हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में उन्होंने पूछा था कि हम हर साउंड को क्यों नहीं सुन सकते हैं।
देखो क्या होगा इसका answer, if the sound produce by a vibrating body is not audible range, अगर उसकी एक ऑडिबल रेंज है, will lie between the range frequency is 20 hertz to 20,000 hertz, the sound produce will be heard us, otherwise we will not be able to heard the sound. देखो हमारे हर हम ह्यूमन की अगर हम बात करते हैं तो एक साउंड रेंज है कितनी, 20 टू 20 हर्ट्स एक रेंज है जिसको वो सुन सकते हैं, उससे ज़्यादा या कम को वो नहीं सुन सकते हैं। तो अगर साउंड की जो रेंज है वो 20 टू 20,000 हर्ट्स तक होगी तभी हम उनको सुन पाएंगे, अदरवाइज हम उनको नहीं सुन पाएंगे, क्योंकि हमें पता है कि हर एक साउंड क्या करती है, वाइब्रेट करती है, लेकिन आ, जब तक वो हमारी रेंज के अंदर है तभी हम उसको क्या कर पाएंगे, सुन पाएंगे। उसके बाद नॉइज़ पोल्यूशन का क्वेश्चन था कि नॉइज़ पोल्यूशन को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो देखो क्या कहा गया है, we can reduce noise pollution by turning off appliance we when we are not using, जैसे टीवी, टेलीफोन या कुछ भी चीज़ें जो हम नहीं सुन रहे उनको हम क्या कर सकते हैं, बंद कर सकते हैं। यूज़ ईयर प्लग का यूज़ कर सकते हैं, लोअरिंग द वॉल्यूम, वॉल्यूम को कम कर सकते हैं, प्लांटिंग मोर ट्री, ज़्यादा से ज़्यादा ट्री को प्लांट कर सकते हैं, regular maintenance of vehicles and machines, machine और जो व्हीकल्स होते हैं उनमें से भी क्या होती है, आवाज़ आती है, तो उनका भी क्या करता है, रेगुलर मेंटेनेंस कर सकते हैं जिससे कि उसमें कोई आवाज़ ना आए। क्वेश्चन नंबर हम देखते हैं 11, an archer stretch her bow while taking aim to the target. क्या करे, एक जो धनुष लगाने वाला है वो क्या करता है, अपने स्ट्रेच करता है पीछे धनुष को जब तीर लगाने के लिए। She then release the arrow, arrow को रिलीज करता है, which began to move towards the target. Base the information, fill up the filling the filling the blanks following the statement are following terms. Okay, to stretch the bow archer apply a force that cause a change of its shape. उसकी शेप क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है। देखो हम यहीं से करने की कोशिश करेंगे इनको, एक सेकेंड। हाँ, फर्स्ट में क्या हो जाएगा, शेप हो जाएगा, ठीक है। सेकंड क्या, जब वो स्ट्रेच करेगा तो जो उसकी आर्चर्स है उसकी क्या हो जाएगी, शेप क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। सेकंड में देखो, the force apply by the archer to the stretch the bow is example of muscular force. वो क्या है, अपनी मसल्स का यूज कर रहा है ना फोर्स को खींचने के लिए, तो सेकंड में क्या आ जाएगा, मस्कुलर। थर्ड देखिए, the type of force responsible for a change in the state of motion in the arrow and example of, वो क्या कह रहा है, अगर एरो इस डायरेक्शन में जा रहा है, हमें एरो की डायरेक्शन चेंज करनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, कॉन्टैक्ट फोर्स लगाना पड़ेगा। तो थर्ड का आंसर हो जाएगा कॉन्टैक्ट फोर्स। उसके बाद देखो क्या कहा गया है, while the arrow move towards the target the force acting on it are due to the gravity, gravity के कारण हो रहा है, and that due to the air, और एयर की फ्रिक्शन के कारण हो रहा है। तो नेक्स्ट में क्या हो जाएगा, फोर में ग्रेविटी आ जाएगा, फोर नंबर ये है, और फिफ्थ में यहाँ पे क्या आ जाएगा, फ्रिक्शन आ जाएगा। ठीक है, अच्छे से समझना है इनको। एक ग्रेविटी के कारण तो वो आगे गया है, लेकिन क्या है उसके ऊपर साथ साथ में क्या लग रहा है, फ्रिक्शन लग रहा है। तो ये क्वेश्चन आपके सोल्व हो गए। अब हम सेक्शन सी देखते हैं। सेक्शन सी में क्या कहा गया है, सेक्शन सी में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 6 मार्क्स के क्वेश्चन है, पैराग्राफ दिया है और उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। Micro organism are harmful in many ways.
Microorganism cause disease in human beings, plant, animals, spoil food, clothing, leather. Some microorganism disease spread from one infected person to healthy person. Infected person से healthy person में भी हो जाती है through the air, water, food, physical contact. There are some insect that animal which act as a carrier to disease causing microbes. देखो ये रीड कर लिया, अब इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या है? Disease causing microorganism are called as a pathogen. C answer यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। Which among of the following insect act the carrier of dengue virus? Dengue virus के लिए कौन सा इंसेक्ट एज ए कैरियर काम करता है? तो female Aedes. D B answer यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या कहा गया है। Robert Koch in 1876 discovered the bacterium Bacillus anthracis which cause dash disease. तो कौन सी डिजीज को कर रहा है वो? एंथ्रेक्स को। तो ए आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। Some microbial disease spread from an infected person to a healthy person throughout air, water, food, physical contact are called communicable disease. तो जो एक से इन्फेक्टेड से हेल्दी में जाता है उसे हम क्या कहते हैं? कम्युनिकेबल डिजीज। और ऐसी डिजीज जो स्प्रेड नहीं होती है, नहीं फैलती है, तो उन्हें हम कहते हैं non communicable disease. Next question number 13 देखते हैं, रीड करते हैं, उसके बाद में सॉल्व करते हैं। An electric circuit in the continuous closed path along which current flow from the positive terminal to negative terminal of the battery. An electric circuit consists a cell or a battery connecting wire, bulb and a switch. Which of the following precautions no need to be taken while a using electric appliance? कहता है इलेक्ट्रिक अप्लायंस को यूज करते हुए हमें कौन सी आ, जो आ, हम क्या कहें प्रिकॉशंस है उसको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। Never touch lighted bulb connect to main, जो बल्ब मेन से कनेक्ट है उसे हमें टच नहीं करना बिल्कुल, ये तो ध्यान रखना है। Never experiment with the electric supply from main, main से जो सप्लाई आ रही है उसके साथ में हमें कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करना। Never use any wire to replace fuse wire, fuse wire never use any wire to replace fuse wire को चेंज करने के लिए हमें कोई और वायर नहीं लगाना है। Never turn switch is on position, switch को ऑन पोजीशन में नहीं करना, अगर स्विच को ऑन पोजीशन में नहीं करेंगे तो कोई काम ही नहीं होगा ना, तो डी आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। In a bulb there is a thin wire is called filament, A answer यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या कहा गया है, when the bulb gets fuse the electric current, जब बल्ब फ्यूज हो जाता है तो उसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट क्या होगा? पास ही नहीं होगा, तो does not flow in the circuit, तो बी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, a glowing bulb becomes warm due to the heating effect of a current, वो गर्म होगा क्योंकि हीटिंग इफेक्ट है, तो ए आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है, when light reach an opaque object, the light is prevented from moving through the object, leaving an area darkness on the other side. If the object is transparent, the light can move through it. If the object is shiny, the light will be reflect on the different direction. देखो क्या कहा गया है, कि एक ऑप्क्यू जिसमें से लाइट पास नहीं हो सकती है वो, और एक ऐसी है जिसमें से लाइट पास हो सकती है, और अगर क्या कहा गया उसे हम ट्रांसपेरेंट कहेंगे, उसे हम ओपेक्यू कहेंगे। Can through the object shiny, अगर ऑब्जेक्ट शाइनी है तो वो क्या हो जाएगी, लाइट रिफ्लेक्ट कर देगा, ठीक है। Which of the following is a non luminous object? Non luminous object कौन सा है? इसमें से चेयर, टॉर्च, सनला और इलेक्ट्रिक लाइट क्या है, सब इसके अंदर ल्यूमिनस है, तो डी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, substance through which light can pass partially, ऐसे सब्सटेंस जिसके अंदर लाइट क्या है, पार्शियली पास हो सकती है। Thing can be seen clearly, can not be seen clearly, उसमें से उसके आस मतलब आर पार साफ साफ नहीं दिखाई देता, उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम ट्रांसपेरेंट कहते हैं। तो सी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, which of the following is a luminous object? Luminous object कौन सा है, pencil, chair, sun and table, तो सी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, the object which allow light to pass from them are called, ऐसे ऑब्जेक्ट जो अपने में से लाइट को पास होने देते हैं उन्हें हम ट्रांसपेरेंट कहते हैं। ए आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे एक female, give below a label diagram of human female reproductive system. Human female reproductive system का डायग्राम दिया है, ओवरी, ओविडक्ट एंड यूट्रस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15, आपको मेरे चैनल पर सभी प्रकार के सैंपल पेपर मिल जाएंगे, कमेंट करके बताइए, लाइक जरूर कीजिएगा वीडियो को और कमेंट करके बताइए कि आप कौन कौन से सैंपल पेपर चाहते हैं। देखिए, fertilization of ovum and sperm take place in oviduct और फेलोपियन ट्यूब। एक second, oviduct and fallopian tube, A answer यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फर्टिलाइजेशन ओवम और स्पर्म का फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होता है, ओविडक्ट या फेलोपियन ट्यूब में। Growth and development of ovum take place in, growth और डेवलपमेंट ऑफ ओवम की जो डेवलपमेंट है कहाँ पर होती है, ओवरी में होती है, तो डी आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या कहा गया है, growth and development of embryo take place, अच्छा ये हमने कर लिया। क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखिए, अच्छा यहाँ पे दो क्वेश्चन क्या हो गए, एक जैसे ही हो गए। देखो growth and development of embryo take place, अच्छा एम्ब्रो का पूछा है, ये ओवम का पूछा है तो ओवरी, ओवम ओवम कहाँ पे बनेगा, ओवरी में बनेगा, और एम्ब्रो का कहाँ पर होगा, यूट्रस में। बी आंसर यहाँ पे सही होगा। यहाँ पे क्या है, डी आंसर सही होगा कि ओवम का टेक प्लेस कहाँ पे होता है, ग्रोथ कहाँ पे होती है, ओवरी के अंदर, और एम्ब्रो की कहाँ पर होती है, यूट्रस के अंदर, तो बी आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। उसके बाद थर्ड देखिए, fertilization of sperm and ovum lead to the formation of zygote, तो ए आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। स्पर्म और ओवम का जब फर्टिलाइजेशन होता है तो क्या बनता है, जाइगोट बनता है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन यहाँ पे क्या कहा गया, reproduction is the creation of a new individual from previously existing individual. Reproduction is the defined as a biological process in which organism give rise to young ones similar to them. The offspring grow, mature and turn to the new offspring. Okay, produce. अच्छा, egg are formed in the egg कहाँ पर बनते हैं, ओवरी में। सी आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। देखो सी पे टिक लगाया ये, ठीक है। How many modes of reproduction are there in animal? Animal में कितना होता है, सेक्सुअल एंड एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, तो बी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, फीटस इज द, एक second, fetus is the डेवलपिंग एम्ब्रियो, जो क्या है डेवलप अभी हो रहा है उसे हम कहते हैं फीटस। नेक्स्ट देखिए, viviparous organism are ones which produce young ones, तो बी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो हमारा ये सैंपल पेपर कंप्लीट होता है। सभी टाइप के सैंपल पेपर आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। प्लीज चैनल को लाइक जरूर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you guys.